जी, क्लास 7, देखें मिटा, ऐसे 5.3 पर आते हैं, आपको सवाल में कहे रहे हैं, हमने ड्राइफ करना है, स्कुरी रूट इसका है, मतलब आपने स्कुरी रूट फाइंड आउट करना है, लेकिन किस मेथट से आपने इडिविजन मेथट को यूज करना है, डिविजन मेथट आपको ये स्कुरी वाले डिजिट सारे याद रखो, ठीक है मिटा, उसके बाद हम स्कुरी रूट निकालने हैं, डिविजन मेथट से, तो हम कुछ इस तरीके से एक बैक्ट टाइप बनाएंगे, जिसका स्कुरी रूट निकालना उसको अंदर रखेंगे, और अपने सीध वाली वैल्यूज में से ऐसा नंबर लिखना है, कि 20 या उससे छोटा आजा, तो देखें, स्कुरी वाली वैल्यूज हमापस, यह 16 जो है, यह 20 से छोटा है, अगर बड़ा देखेंगे, तो 25 हो जाएगा, ठीक है, हमें छोटा लेना है, वो कब आता है, देखें मेटा, 4, 4, 16, यहां पर आप एड करेंगे, इधर आप सब्ट्रेक करेंगे, ठीक है, और आपने जो 4 को यूज किया था, वो आप यहां पर आंसर में भी लिखेंगे, एक दाब पर से देखें, आपने स्कुरीवर इंटम लेनी है, देखें, 4, 4, 16 आता है, इससे बड़ा लेंगे, 525 आ महार पास, 4, अगला पर उतार लेंगे, अगला पर क्या रहा है, मेरे बच्छा, 25, अब देखें, यहां पर आपने स्कुरी में रखना है, नमबर को, अगर आप 1 रखेंगे, तो 11 जा करना पड़ेगा, ठीक है, और यहां पर 11 आंचर आएगा, मतलब आपको एक ऐसा डिजि आया करवादे, कुछ इस तरीके से, ठीक है, यहां अगर आप 3 रखते हैं, तो आप कुछ इस तरीके से रखते हैं, लेकिन हमें 5 रखना है, 5 5s क्या होता है, 25, 5 8s 40, और 2 ब्लस करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 42, तो देखें, आमने यहां पर भी 5 लिखा, यहां पर 5 मेरा बच्चा 45, यह आपका आंसर है, ठीक है, इस तरीके से, एक और question देख लेते हैं, हमने इसी तरीके से route लेना है, 10201 का, ठीक है, सबसे पहले तो आप right hand side से pair बना लें, जो single बचा उस पर ऐसे cap लग जाएगा, ठीक है, अब मुझे बताएं, पहला pair है, 1 आ रहा है, 1, 1 जा, 1, इधर मैं सब्ट्रैक करूंगा, इधर मैं एड करूँगा, जब मैं एड कर लेता हूं तो क्या हो जाएगा, 1 फ्लस 1 हो जाता है, 2 और ये 1 से 1 कैंसल ट हो जाएगा, जो 1 से माई लिया था, वो 1 मैं यहाँ पर भी लिखता हूँ, अगला TenEn company Bible and 2 और मुझे पता ह पड़ेगा और वही जिरो यहां मैं आंसर में भी एड़ करोंगा ठीक है एक दब फिर से देख लें जब ऐसा डिजी बचे नीचे के वन से मल्टिप्लाय करने पर भी वैल्यू बड़ी हो रही हो तो हम जीरो यहां पर यहां पर अप्लाय करके एक प्लाय को नीचे उतार लेत कि जब भी आप किसी भी डिजिट का स्कुएर रूट निकालते हैं डिवीजन मैथट से तो आपका यह वाला जो आंसर होता है यह इसका डबल होता है मतला अगर आंसर को टू से मुटिप्लाय करेंगे तो नाइंटी आएगा इदर आंसर को टू से मुटिप्लाय करेंगे त तू जिरो तू आ जाएगा है ठीक है यह चेक करने का एक मैथड है